Hey friends, my name is Vivek. आज की वीडियो में बात करेंगे कि मोबाइल में जो हम लोग आजकल ज़्यादा समय गुजार रहे हैं, शॉर्ट्स देख रहे हैं, पॉडकास्ट देख रहे हैं, क्या ये हमारे लिए ज़रूरी है या फिर किताब को रीड करना। आसान सा उत्तर है कि किताबों को रीड करना ज़्यादा नॉलेजेबल होता है। बट ये क्योंकि हमारे माता पिता ने हमें बता दिया है, हम लोग इस चीज़ को सीख गए हैं। बट क्या ये सच है? आजकल हम पॉडकास्ट देख रहे हैं यूट्यूब पे, हम लोग बहुत सारे एंटरटेनमेंट वीडियोस देख रहे हैं, शॉर्ट्स देख रहे हैं, नॉलेजेबल सिग्मा मेल देख रहे हैं और ये देख रहे हैं, वो देख रहे हैं, तो क्या ये हमें बेनिफिट नहीं कर सकता? हम लोग आज की वीडियो में यही बात करेंगे। मैं सिर्फ दो हफ्तों पहले की बात करूं, दो हफ्ते तीन हफ्ते पहले की, तो मैं इस वीडियो के जंगल में फंस गया था। मैंने एक बार सेटिंग्स गलती से मोबाइल को किसी चीज़ की फोर्स स्टॉप करने के लिए ऑन किया और मैं किसी तरह अटेंशन सीक ऑफिस में गया और वहां देखा मैंने कि मैं आठ घंटे से ज़्यादा यूट्यूब प्रीमियम देख रहा हूँ और इसके अलावा मैं अपने हॉटस्टार पे, किंडल पे, बीजीएमआई जो बैंड है फिर भी मैं खेल रहा हूँ और इसके अलावा यही सब मैं कर रहा हूँ अपने मोबाइल में और मैं यूट्यूब पे कंटेंट डाल रहा हूँ, but that is all useless just because मेरा माइंड is not fresh. मैं ये सोच रहा हूँ कि कौन क्या कर रहा है, नहीं कर रहा है और इस चीज़ में मेरा समय गुजर रहा है। मैंने इस चीज़ को ट्रैक किया, मैंने इस चीज़ को देखा, मुझे एक धक्का लगा, फिर एक दो दिन तो मैं संभल नहीं पाया और मैं इसी चीज़ को सोचता रहा, क्या मैं इसी के लिए इंजीनियरिंग कॉलेज में आया था? मुझे अच्छी Placement नहीं मिली, एक depression आया, लड़की से ब्रेकअप हुआ, एक depression आया और ये सारी चीज़ें चलती गई। depression में दोस्तों एक और भी एग्जाम्पल दूं, मैंने अपने ही बेस्ट फ्रेंड को एक चमाटा लगाया पूरे क्लास के बीच में। <laughs> तो ऐसा इसलिए हुआ दोस्तों कि शायद मैंने उसको देखा किसी और के संग, तो हो सकता है आपकी दिमाग में ऐसा हो, आपको शेयर किया मैंने ऐसी वीडियोस में, पर ये <laughs> चलिए मजाक था। अब चलिए बात करते हैं अलग से कि इस हैबिट से आप कैसे निकलेंगे। मैंने इस चीज़ का सोल्यूशन निकाला फ्रॉम अ बुक, आप इसका किसी और सोल्यूशन निकाल सकते हैं। मैंने जिम्स को भी छोड़ दिया था और इस कारण से मैंने बहुत सारा वेट पुट ऑन किया और इस दौरान पे मैंने अभी फिर से जिम ज्वाइन किया है सिर्फ एक तारीख से, तो अभी वेट गिरने में तो टाइम लगेगा। बट ओवरऑल में क्या ये सच है, क्या ये सही है? दोस्तों हाँ, अगर आप किसी चीज़ से डिप्रेस्ड हैं तो आपको अपनी हैबिट्स को बदलने की ज़रूरत है। आपको पहले पता लगना चाहिए कि क्या प्रॉब्लम है। प्रॉब्लम is here दोस्तों कि यूट्यूब पे पहले आप जाया करते थे और सर्च किया करते थे तो आपको कंटेंट मिलता था, बट अब अब यूट्यूब आपको बताता है कि आपको क्या देखना चाहिए। क्या मार्वल का नया शो आया है देखिए, कोई किसी को प्रपोज कर रहा है देखिए, कोई ये कर रहा है तो देखिए, कोई वो कर रहा है तो देखिए, स्टेटस में डालिए। क्या ये आपकी जिंदगी है? क्या आप किसी और का मार्केटिंग का हिस्सा हैं? क्या आप एक तरीके का एक पॉपुलैरिटी एडवाइसमेंट है? आपको ये समझने की जरूरत है। किसी की शादी हो रही है, किसी ने बहुत ही हंड्रेड बिलियन करोड़ का जो है फंडिंग पाया है, कोई ये किया है वो किया है, क्या आप इसका हिस्सा हैं?
या फिर आपको कुछ बनना है? तो दोस्तों इस चीज में आपको एक डिफरेंस क्रिएट करने की जरूरत है। सिग्मा मेल देखने से सिग्मा नहीं हो जाता। सिग्मा मेल देखने से आप ये समझ रहे हैं कि जो है हमें ओवरऑल में आ, हम किसी के कंट्रोल में नहीं होंगे। मोबाइल के कंट्रोल में तो हैं आप। अब इसे हटाएं कैसे, चलिए ये जानते हैं। सबसे पहले आपको आपकी जो भी पसंद है उसके रिलेटेड एक किताब लीजिए। मैं स्टार्टअप पे आजकल काफ़ी पढ़ रहा था, क्योंकि मुझे भी एक लाइन इसमें लिखी हुई है कि जब भी हम गुस्सा होते हैं ना तो हमारे पास तीन सोल्यूशन आता है। एक है एमबीए, दूसरा आईएएस और तीसरा तीसरा दोस्तों स्टार्टअप। तो मैंने सोचा कि स्टार्टअप के ऊपर ही किताब पढ़ लेते हैं पहले। तो ये किताब मेरे को एक फ्रेंड ने दिया और मैंने इस किताब को पढ़ना शुरू किया। उसने मुझे बताया कि दो दिन में उसने किताब कंप्लीट किया है, इसलिए ये हैबिट आई। और इससे ही मेरा सोल्यूशन आता है कि आप किताब को कैसे पढ़ना शुरू कर सकते हैं। सबसे पहले तो एंड पेज नंबर का एक नंबर देख लीजिए, 200 पेज है इसके अंदर। तो मैंने समझ गया कि 200 पेज पढ़ना मेरे लिए मैंने फटने वाली है मेरी। तो दोस्तों मैंने सिर्फ दो पेज पढ़ा रख दिया। फिर मैंने दूसरा दिन उठाया, दोस्त से बात किया, तो उसने बताया सिर्फ दो दिनों के अंदर इसने किताब को पढ़ ली। मेरे को ऐसा चैलेंज लगा ये, और फिर मैंने इस किताब को पढ़ना शुरू किया। मैंने पहले दिन सिर्फ तीस पेजेस पढ़े, दूसरे दिन साठ पेजेस, और फिर मुझे लगा कि मैं तो अपने दोस्त की तरह नहीं हो पाया। फिर तीसरा दिन मैंने पढ़ाई नहीं की, और फिर चौथे और पांचवें दिन में किताब को कंप्लीट किया और 200 पेज पे ये ख़त्म हुई। पाँच दिन लगे। इसके बाद मैंने किताबों को सोचना शुरू किया कि मुझे क्या पढ़ना चाहिए। मैंने अपने इंटरेस्ट की किताबें उठाई। मैंने Atomic Habits, Rich Dad Poor Dad खरीद रखी थी, पर मैं पढ़ नहीं पाया। तो उन किताबों को अब मैं पढ़ना भी नहीं चाहता। मैं अभी अल्मानैक ऑफ रविकांत पढ़ रहा हूँ, जो मेरे को एक शम्स ने सजेस्ट किया, जो वन ऑफ द गुड किताब थी मेरे पास। इसके अलावा और भी अच्छी अच्छी किताबें मैं पढ़ना शुरू कर रहा हूँ। और मैंने ट्रेडिंग ब्रेकआउट पे किताब पढ़ी, ट्रेडिंग इज अ जोन पे किताब पढ़ी, ट्रेडिंग क्या होती है इस पे किताब पढ़ी, और भी बहुत सारे ट्रेडिंग के रिलेटेड किताब पढ़ रहा हूँ। एक्सेल में अपने आप को देख रहा हूँ कि मैं एक्सेल कैसे सीख सकूँ। This are the best skills जो मार्केट में है वो मैं सीखना चाहता हूँ। आपको जो इंटरेस्ट करता है, आपको कोडिंग इंटरेस्ट करता है तो कोडिंग सीखिए। यूट्यूब आपका प्लेटफॉर्म नहीं है दोस्तों, आप एक प्लेटफॉर्म चूज कीजिए। यूट्यूब पे फ्री मटेरियल है, पर क्या आपको उसी से पढ़ना चाहिए? नहीं पढ़ना चाहिए आप लोगों को। और अगर यूट्यूब पे आप पढ़ रहे हैं तो सिर्फ मोबाइल लैपटॉप पे आप वीडियोस को देखेंगे तो आप सीख सकते हैं, लैपटॉप पे या फिर मोबाइल के डेस्कटॉप व्यूज में। और आपको मैं दो ऐप, दो एक्सटेंशन बताता हूँ। एक तो है अनहुक नाम का एक्सटेंशन आपके लैपटॉप पे, जिससे आप यूट्यूब आपको रिकमेंड करना वीडियोस बंद कर देगा, आपको वीडियोस दिखेंगे ही नहीं कि यूट्यूब आपको क्या रिकमेंड कर रहा है, और आप लोग जो सर्च करेंगे सर्च इंजन पे उसी के रिलेटेड वीडियोस आप देखें। इसके अलावा क्योंकि पहले YouTube as a search engine था और अभी आपका रिकमेंडेशन प्लेटफॉर्म बन गया है। सेकंड, आप लोगों को अपने मोबाइल एप्लीकेशन पे कोई एक नई सी जीमेल आईडी बनाकर उसके अंदर जो है लॉगिन करना है, और इसके बाद आपको फ्रूटफुल सर्चेस करने हैं, जिससे जो आपका एल्गोरिदम है वो चेंज होकर एक फ्रूटफुल एल्गोरिदम बन जाए, जिसमें आप एक अच्छी चीज़ें ही अपने आप को इनपुट ले पाएँ। और इसके अलावा दोस्तों पॉडकास्ट अगर आप देख रहे हैं तो फिल्टर आउट करके देखेंगे क्या आपके लिए जरूरी है। बियर बाइसेप्स में भूतिया पॉडकास्ट आपके लिए जरूरी है? चाणक्य नीति क्या आपके लिए बना है? नहीं दोस्तों।
आपके लिए बना है कि कौन कैसे सक्सेस पा रहा है, कौन कैसे क्या कर रहा है, तो इससे आप एनालिसिस ले सकते हैं। आपको गाने सुनने हैं, ऑटो प्ले ऑन कर दीजिए और अनहुक के अंदर, तो आप गाने ज़रूर सुन सकते हैं, बट आप देख नहीं सकते कि नेक्स्ट गाना क्या बजेगा। सर्च करें उस गाने को और फिर देखें। क्या यूट्यूब आपको इस तरीके से बेवकूफ़ बनाना बंद कर देगा? अभी भी नहीं बंद कर सकता दोस्तों। क्यों? क्योंकि आपके माइंड में फिट हो चुका है ये सारी चीज़ें। आप लोगों के साथ समय कम गुजार के मोबाइल में ज़्यादा समय गुजारते हैं, और इस चीज़ का एक बहुत बड़ा सोल्यूशन हो सकता है, आपको किताबें पढ़नी पड़ेंगी। किताबें पढ़ना बहुत ही अच्छी कला है, और इसी चीज़ पे मैंने मोबाइल में दो चीज़ें सेटिंग्स की हैं। सबसे पहले आप अपने व्हाट्सएप नोटिफिकेशन बंद करेंगे। I know exams है, बट क्या ज़रूरी है, एग्जाम्स आपकी ज़िंदगी है दोस्तों। कितना नंबर आपने लाया टेन में? मैं नाइन्टी परसेंट लाया, नाइन्टी टू परसेंट लाया, कोई फायदा हुआ? अरे वही जॉब मिलती है भाई जो सबको मिलती है। तो मेरी बातें काफ़ी बुरी है, पर यही सच है। I know this is a rat race, everyone has to run, but this is not the reality, this is not you. You have to switch it off. You have to understand the timing concepts. The whenever you log in at the night, you have to note it down कि नेक्स्ट डे कोई एग्जाम है, I have to schedule it that. Secondly, अगर आप मिस कर जाते हैं, there is no regret. Second, Facebook should not be in your part. Facebook should be inside the Chrome. You have to use Facebook because you have to be connected with your family, but don't use Facebook just to be online all the time. कुछ नया सीखने की कोशिश करेंगे। I know changes will not happen in one day. सुबह आपको उठना दो दिन में कोई नहीं सिखा सकता, दस बजे ही उठोगे आप। If you possible, take a subscription in a gym और try to at least go for a walk in a day. This is, this will only make you fresh for a whole day. और ओवरऑल में अगर आप यूट्यूब पे कंटेंट नहीं डालते, then you can make good contents. पर यूट्यूब पे भी कंटेंट डालना is not a good joke, मैंने अभी मजाक बन गया है। क्यों? आप नंबर्स देखेंगे और नंबर्स में आप डीमोटिवेट हो जाएंगे, then you will watch useless YouTubers and understand कि टैग्स डालना है, ये डालना है, वो डालना है, सक्सेस मिलेगा। There is no such guarantee. YouTube पे वीडियो कंटेंट अच्छी रहेगी तो चलेगा, जैसे ये नहीं चलेगा क्योंकि माइट भी <laughs> पर ये चलेगा शायद। <laughs> तो ओवरऑल में दोस्तों, be positive all the time, don't complain about things, don't complain about others, and it should always be you. अगर आप अच्छा सोचते हो तो अच्छा ही होगा, बुरा सोचते हो तो भी अच्छा ही होगा, क्योंकि मैं सोच रहा हूं कि आप अच्छा सोचोगे। तो दोस्तों ये वीडियो आपको पसंद आया तो वीडियो को लाइक कीजिए, कीजिए सब्सक्राइब। आने वाले समय में हम meaningful videos and good videos लाने वाले हैं, बुक रिव्यूज लाने वाले हैं, अच्छी अच्छी चीजें लाने वाले हैं, and we are excited. Are you excited guys? Video को लाइक कीजिए, कीजिए सब्सक्राइब।